आगे बढ़ते हैं, पीसीसी चीफ मोहन मरकाम ने एक बयान दिया और बीजेपी पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने 15 साल झूठे वादों के दम पर राज किया। बस्तर में बीजेपी दूर दूर तक नहीं है। हमने बस्तर में विकास के लिए काम किया है और हमने 15 साल तक बीजेपी ने यहाँ पर 15 साल तक बस्तर की उपेक्षा की, लेकिन हमने यहाँ पर काम किया है।
मोहन मरकाम इनसे चर्चा करेंगे। मरकाम जी, 2023 की तैयारी में आप लोग जुट गए हैं, हालांकि आप लोगों की तो सरकार है, इकहत्तर के साथ विधायक भी है, बावजूद उसकी मेहनत किया जा रहा है।
मिशन 2023 को लेकर कल बस मां दंतेश्वरी की पावन धरा बस्तर से संभागीय सम्मेलन के माध्यम से विधिवत हमने शुरुआत कर दी है। उसके बाद बिलासपुर संभाग में सात तारीख को, आठ तारीख को दुर्ग संभाग में, उसके बाद रायपुर और सरगुजा संभाग में संभागीय सम्मेलन होंगे हमारे।
कार्यकर्ता सम्मेलन किया जा रहा है, इसका मकसद क्या है और कार्यकर्ता क्या कार्यकर्ताओं को एक तरह से चार्ज करने के लिए ये किया जा रहा है?
नहीं, आपका कहना सही है, इसमें कार्यकर्ताओं को रिचार्ज करना, उसमें बहुत से विषयों पर हम लोग व्याख्यान भी देते हैं। बूथ प्रबंधन, सोशल मीडिया, केंद्र सरकार की नाकामियां, हमारी सरकार की उपलब्धियां, पंद्रह साल भारतीय जनता पार्टी का जो छत्तीसगढ़ में कार्यकाल रहा उसके बारे में हम विस्तार से बताते हैं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने पंद्रह साल छत्तीसगढ़ में राज किया, सिर्फ और सिर्फ झूठे वादों के दम पे किया। तो हम इन सब बातों को कार्यकर्ताओं को बताते हैं, कार्य हमारे कार्यकर्ता उन्हीं सब बिंदुओं को लेकर जनता के बीच में जाएंगे। हमें देखिए, बस्तर में तो बीजेपी को मैं, मेरे को नहीं लगता कि दूर दूर तक नहीं दिखता, क्योंकि हमारी सरकार लगातार, सरकार आने के बाद लगातार बस्तर के विकास के लिए काम किया है।
बीजेपी को कहाँ देखते हैं बस्तर में आप?
पंद्रह साल सत्ता में रहने के बाद भारतीय जनता पार्टी ने लगातार बस्तर का उपेक्षा किया, जिसके कारण 2018 के चुनाव में एक तरफा कांग्रेस पार्टी को लीड मिली है।
तो देखिए, यदि हमारे साथ पीसीसी चीफ मोहन मरकाम, जिनका साफ तौर पे कहना है कि बस्तर में बीजेपी दूर दूर तक दिखाई नहीं देती है, निश्चित तौर पे इस बार भी 2023 में बड़ी बहुमत के साथ बस्तर में वापस जीत कर आएंगे और 2023 में फिर सरकार बनाएंगे। कैमरा पर्सन दीपक के साथ मैं कुलेश्वर पांडे, बंसल न्यूज, रायपुर।